आज किस वीडियो में हम करेंगे एनलाइसिस वीडियो यूनियो सुप्रवाइसर का जो एक्जाम हुआ आज आज मैं आपको बता दूँ आज बहुत सारे कोशन्स हम लेके आये आपके लिए तीनों शिप्ट का ये हमें कुछ कोशन्स जो मिले हैं तो मैं आपको बता दूँ आज को जो एक्जाम के कोशन थे वो ह की तरह आप वो झालज़स की तरह पूचा जा रहा है तो मत किसीने पड़ा भी नहीं होगा ऐसा तो तक पूरी डइतेल के साथ की इस्ट्री से कोषिए उठाय आ पूछे जा रहे हैं और वो स्टूडेंट से पूछे जा रहे हैं तो गाइस अगर आप चैनल पर अभी तक न्यू होता चैनल को सब्सक्राइब कर दो नोटिफिकेशन वैल को भी आन कर दो अगर आपने अभी तक एनलाइसिस वीडियोस नहीं देखिए नाइन्थ और टैन्थ नुवंबर की तो डिस्क्रिप्शन वाक्स में आपको प्ले लिस्ट का लिंक मिल जाएगा एनलाइसिस वीडियो का उस पर विजिट करकी वीडियो को वाज कर सकते हो और डिफरेंट डिफरेंट सोच्छल मीडिया प्लैटफरम जोइन कर सकते हो कल ला आपकी easy होंगी बट कुछ section आपकी easy होंगी जो की difficult होंगी तो ऐसा ही देखने को मिल रहा है गाईस तो चलिए हम देखते हैं आज का जो कोशन्स हैं वो क्या क्या हैं और डिफरेंट डिफरेंट सोचल मीडिया प्लैटफरम जोइन कर लो टेलिग्राम इंस्टाग्राम फेस तो फ्रेंट से आप यहाद देख सकते हो गाईस जो आज का यहां पर review हो है एक्जाम का जो first question यहां पर पूछा गया है वो पूछा गया है कि first question यहां पर जो पूछा गया है वो है सिर्नगर botanical garden established in 1969 तो जो botanical garden है सिर्नगर में वो कब established हुआ था यह first question आया था first shift में आया था यह first question यह है उसके बाद क्या बोलते है उसको इसको जवाल ना नहरू botanical garden भी बोला चाता है और यह 1969 में published हुआ था तो आपने expect भी नहीं किया होगा कि इस तरह का question भी बन सकता है एक्जाम में तो question बन रही है आपको वस इतना यह चीज़े देखनी है उसके बाद अगर मैं बात करूं राजपहरीन विल लाइफ century इसका question तो जो था first day को भी आया था क्योंकि राजपहरीन विल लाइफ century का another name क्या है तो इसको उसके बाद फ्रेंस थोड़ा recorder में problem है इसलिए थोड़ा इसलिए तो राजपहरीन विल लाइफ century इसके लेटर question आया था first day को जब exam हुआ था last shift में question पूछा गया था कि जो राजपहरीन विल लाइफ century है उसको दूसरे नाम किस नाम से जानते है तो आपको डक्सम था ठीक है डक्सम नाम से जानते थे राजपहरीन विल लाइफ century अनंतनाग में रिस्टिंग में located है और आज की यह question पूछा गया थी second December 1984 में यह पूछा किया था question के स्पा में आया था कि बोपाल गैस tragedy कब हुई थी तो यह इसको बोपाल डिसास्टर भी बोला जाता है और बोपाल गैस tragedy भी बोला जाता है तो इसमें जो गैस लीक हुई थी वो थी मैथाइल आइसो साइनेट तो आपने कल जिनका एक्ज कब हुई थी ठीक है इस चीज़ को अपने कल अपने साथ लेके जाना है ठीक है उसके बाद है कि एक question आया था कि how many times India won world cup इंडिया ने कितने times world cup को विन किया तो मैं आपको बता दू two times win किया है 1983 में किया था जब इंग्लेंट और इंडिया की वीच में world cup हुआ था और 2011 में जीता था और जो की इंडिया और बंगलादिश के वीच में हुआ था ठीक है उसके बाद अगर मैं बात करूं एक question हो रहा है था कि जंसकार is the tributary of which river in लदाक तो वो इंदूस की tributary है ठीक है इस तरह से कुछ question था एक question question गया था कि जो मोल है वो SI unit है किसका तो वह है amount of substance का ठीक है यह इसका राइट अप्षन था स्करबी ड्यूटू deficiency आप विटामिन सी तो यह भी question था विटामिन के लेटर डेली डेली टू डेली एक question बन रहा है विटामिन का कि विटामिन से लेटर जो भी questions बन रहे है उसके बाद पूछा कि scientific name क्या है विटामिन सी का वह ascorbic acid था ठीक है उसके बाद next चलिए पूछा था कि symbol of iron symbol क्या है आईरिन देखिए मैंने कल भी आपको बोला था कि symbol पे question बन रहे है चाहिए वो एक बन रहे है चाहिए वो दो बन रहे है ठीक है symbol पे question बन रहे है तो f e होता है इसका symbol उसके बाद पूछा था कि musk deer का scientific name है वो क्या है तो वह आपको मोस्चेस है सेंटिफिक नेम आप उसके बाद पूछा गया था कोशन डियू लास्ट रूलर यानि कि हिस्ट्री से कोशन आया था बीजेज नेस्टी के दे समनात पठान द्वारा इसमें रूल किया गया था ठीक है अब यह exact question ऐसा था कि नहीं था जैसा मुझे पता चला मैंने वैसा ही इसको लाया उसके बाद question आया था कि किश्मीर में climate से question आया था किश्मीर में cold winter होती है 40 days का जो periods रहता है उस periods को क्या बोला जाता है उसको बोला जाता है चीले clan बोला जाता है ठीक है बगेरा बगेरा जो moment थी वो कब हुई थी वो 1844 में हुई थी और यह कांपे हुई थी यह पूछा गया था आपसे ठीक है उसके बाद पूछा गया था यूनेसको का जो headquarter है वो कांपे located है तो वह का पैरिस में है ठीक है फ्रांस में उसके बाद था after 14th century हो रूल इन कश्म 14th century देखें history से किस तरह से question बन रहे σाथ 14th century तक किस ने rule किया कर जो question पूछन आए था 14th century में तक किस ने rule किया यह चो edges व्रीज़ देख पस रूंइन में किया उसके बाद में जो प्रोसेस हुए थे वो 1992 में हुए थे ठीक है क्रेंट ली कुछ ऐसा कोशन था सुनने में आया क्रेंट डिनेस्टी इसका यह अंसर इसा मौन्ट आप दी चार्ज पर यूनिट टाइम दर फ्लोस थ्रूदा यूनिट अप चूजन करेंट यहां तो कोशन ऐसा था कि जो क्रेंट फ्लो होता है वह हुए प्रटेंचिल डिफ्रेंस तू लोग प्रटेंचिल डिफ्रेंस में इस तरह कोशन था यह पूछा गया था तो यह अपकी ऑपरेटिंग सिस्टम की है सिनानियम पूछा गया था ट्रीबील का डानियम पूछा गया था इरुडाइट का और इंग्लिश के आर्टिकल के अगर मैं कोशन की बात करूँ फर्स शिप्ट में फॉर कोशन थे प्रिपोजिशन के दो से तीन कोशन देखने को मिले हैं रिइंग रेसिंग के तीन मिले ते और जो कोशन थे वो पॉइंट में आ रहे थे ठीक है उसके बाद ब्लर लेशन आया था सिंबल वाला जो कि मैंने कल वीडियो बनाई थी जिस पर हो आया था ड्रेक्शन सेंस टेस्ट आई थी इनक्वेल्टी साही थी और जो स्पीड डिस्टेंस वाले कोशन साही थे व यह चीज़े पढ़ जाते हो तो तब ही आके दस नंबर कहीं नहीं जाते हैं इन चीज़ों पर उसके बाद पूचा गया था कि स्टेक हंगूल के लेटेट कुछ कॉशन पूचा गया था कि जो कश्मीरी इसको रेड रेड ही डीर बोलते हैं हंगूल प्रजेक्ट को शिकार फिर्सद्वार और चीज़ों फोर्टमा जो चीज़ों तो आंचीज़ों इसके बाद तो तो फिर्सदों सब्सक्राइड कल़क में था सबस् reference सब्सक्राइड और서 और भूछा धे को बेकिंगा क्या था कि रॉट का कैल्स्पार चंस्यवकर थे इसकोkor सच को सुमया था पिए टी-टी-वान में किया था और ये राजा टेक से किया था मुहम्मद में अब जो डोडा को कांग्यूट किया था उन्होंने किया था एटी-टी-टू में किया था ठीक है आर्टिकल टू-फौरी त्री जो ये आपका पंचायिती राज एक्ट के अंडर आता है 73rd के अंदर आता है तो यह किसके लेटे था उसके बाद था कि जो पैरा गलाइडिंग गेम्स हुई 2050 में वह कहां पर हुई थी वह इंडिया में हुई थी वह हिमार्चल प्रदेश में हुई थी ठीक है उसके बाद था कि उस्ट्यो मेलाइशिया डेवलप्स मोस्ट कामने ड्यू टू विटामिन डी की डिफिजेंसी के साथ होता है ठीक उस्ट्यो मेलेशिया उसके बाद कोशिण जो आए था कि वेकिंग वाशिंग सोडा इसे कैमिकल कंपाउंड विधी फार्मला एने टू सी आसे नोन है कार्बो नेर्था आपकी साइंस पोशिण में ऐसा कुछ भी नहीं दिया है कि आपको इस तरह के नाम पढ़ने हैं बट कोशन देख सकते हो आप किस तरह से कोशन आ रहे हैं नासा की फुल फार्म क्या है नैशनल एरोनाक्टिक्स एंड स्पेस अड्मिस्टेशन इट वास स वह कहां पर लोकेटेट था है वह आपकी महराश्टा में लोकेटेट थी ट्विन सिस्टर के बारे में बात की थी सुनसर अ मांसर सुरिन सर ओकेट उसके बाद इंदूस रीवर और और गार रिवर से वह आपके इंदूस रीवर थी कुछ इस तरह का कोशन था उसके बाद जो इंपॉर्टन कोशन से ही आया था कि ब्लैक बुल बुल कहां से फांड होती है तो दोस्तों यह डैचिमन नैशनल पार्क नैशनल पार्क से फ्लाइग कैचर भी होती है याद रखनेना फ्लाइग कैचर भी याम से होती है ऑट अंन और класс है कुछ वह लिए अपन दूस्स के लिए fantasy नाधिन लेक दी उसके बाद हाद 그 प्रनीशय क Alexandria कि वह किसकी वज़े से होता है बी 12 की बज़े से एक कोशन दो आई था लास्ट शिप्ट में नेता जी हैस डिसाइट टू रीनेम हवारा काल का मेल एस नेता जी है कौन सी ट्रेन का नाम नेता जी एक्सप्रेस किया गया रीनेम तो वह की होर का काला मिल पी फर्स्ट चीफ एलेक्शन कमिशन को थे इंडिया के वो सुकुमर सैन थे ओके माडल आफ कॉलकोस इंट्रोड्यूस इंडी इस्ट वाइल सोवित यूनि एसोशेटेड विज ये कॉलकोस आ ये मैं आपको बता दूँ अग्रिकल्चर की फैसिलिटिस के लिए लिया गया क्योंकि जो प्रड़क्शन थी उसको बढ़ाने के लिए और ये एक क्लेक्टिव फार्मिंग जैसा कुछ था अनकी ताब अब ये कोशन आया था प्रस्टनेलिटिस में बर्ड मैन आफ इंडिया देकि तीन दिन होगे हमार से कुछ प्रस्टनेल्टिस के कोशन पूछे जा रहे हैं ठीक है वर्ड मैन आफ इंडिया स्लीम अली को बोला जाता है ठीक है और स्लीम अली नैशनल पार्क कहां पर अगर आप से पूछा जाए कि स्लीम अली नैशनल एक पार्क है सेंट्री साइधिंग वह गुगा में है हुगारोर किका बारों की चुकी इसके में बारे में पताया था कि आधि तो क्रौट्र के फार्ट का में है तीक है गगन चुकी है अब सैच करो फीजिकल लैंटीकल डिविशिंस आफ़ीज naar वहाद उसमें आख और उसके बार्स के बारे में दो लाक्षिन है उनको पढ़ था उसके बाद एक यहां पर कोशन आया था हाइबूसा सेकंड इजन इस्ट्रोड एस्ट्रोड है सैंपल रिटर्ण मीशन ऑपरेटेड़ वाइदा जपानी स्टेट तो यह हाइबूस एरक्राफ्ट के बारे में बात की थी यह क्या है वाल्ड यंगेस्ट प्राइम बिटामिन टू के लेटेड़ कोशन आया था इनेमिया की डिफिशेंसी किसी होती है पंच कार्ट से कंप्यूटर के लेटेड़ कुछ था मैक्सिमम अलाउड लैंध डियोस कुछ ऐसा था स्टिंग जैंट का ऑपोजिट मीनिंग पूछा था उसके बाद कोस्मा नाउट व दी वो कौन सी फिर्स्ट बूमन थी जो की फिर्स्ट स्पेस में गी ती हुआ की वैलंटीनिया ट्रिक्षिकोवा थी अब ये कोशन हो रहाया था कि जैंके अग्री एक्सपोस्पोर्ट तो यानि कि एपल्स और वाललनट को ये एकसपोर्ट करेंगे ये कौन सी कंडरी में क करेंगे यह आपको खुद सच करना है ठीक है मुझे याद नहीं आई थे कि 22 कांट से था यहां फिर क्या था मैंने पढ़ाया था यह चीज इसलिए मुझे याद है तो आप इसको सच कर लें कि यह कहां पर इसको एक्सपोर्ट करेंगे अब पूछा गया था कि वैंडिड सिक सिक्रूल कश्मीर में कब आया तो यह आपका 1890 में आया और आपसे कोशन और पूछा गया था कि रिजोरी जो मस्ट की गई न्यू डिस्टिक ऑन दी मैप अप स्टेट वो कब की गई 1968 में उसके बाद मेजर ध्यान चंद खेल रतन बाड की यह पूछा गया था कि इंडिया क था हाइस पोर्ट्स अवार्ड कौन से है तो वह आपको मेजर ध्यान चंद खेल रतन अवार्ड है उसके बाद हाव मैनी कलर डॉट्स मेक अप वन कलर पिक्सल ऑन स्क्रीन वो थ्री कलर से हैं रैड ब्ली और ग्रीन को याद रखना जो आज कोशन आये थे वह कल नहीं आए हुआ और यह फार्म में लाए गया 12 अप्रेड 1949 में गांधी जी स्टैब्लिश था पैसिव रेजिस्टेंट एसोशेटर इन सौथ अफिरिका इंदा एर 1916 में यह स्टैब्लिश किया गया था ठीक है यह पूछा गया था कि सेयर में इसको स्टैब्लिश किया था उसके कब हुआ हुआ ठीक है तो यह 1946 हुआ किल्गत्ता किलिंग स्वाजी दे आफ नैशनल वाइड कम्नियों लुर्योट्स वाइदी इंडियर मुस्मिलिक क्म्निटी अनौंस वाइदे मुहम्मद अली जिन्दा वीट एक रावी की किराप रावी की किराप से कुछ ऐसा कोशन था लगी था सिंबल पूछा था होको बलेट का तो ऑसी होता है लाश्यवट में तो वह कौन से बस संते जिन्होंने अलेक्टटरूंस जिन्होंने अलेक्टरण्स को बाडर मिलीन कहा तो यह जी फोमस थे यह कोशन आये था और पूछा गया थे कि जो पोलो गेम्स है वह कहां से आई है अब इसका मुझे एक्टा अंसर नहीं पता कि इसका जो पोलो है यह कहां से आई है तो यह बोला जाता है कि यह ट्राइड से ठीक है और वहाँ से उसको सगोल कैंगजेई कंजाई का बोला जाता था तो गाइस यह थे आज के 74 कुश कोशन जिनका कल सुबह एक्जाम है वो विलकुल भी फोकस ना करें पर बस मैं आपको कुछ प्रिंसेट बता देता हूं कि आप इस पर जादा फोकस करें अजर आप रात को हैं जीके का सबसे पहले आप हिस्ट्री के देख लो डीप जो डेट से हमको याद रख लो उसके बाद आप विशाखा पटनप की जो ट्रैजडी गैस है उसके बारे में जान लो उसके बाद आ रही है तीन नंबर की बिलेशन दो तीन तीन माक्स का रहा है उसके बाद ड्रैक्शन आ रही है दो से तीन माक्स की उसके बाद साइलोगिसम आ रही है दो से तीन माक्स का उसके बाद इन्क्विल्टिस आ रही है दो से तीन माक्स की तो गाइस साइलोगिसम बोला जा रह वा जिन बच्चों का एक्जाम कल तो चलो कोई नहीं देखाएगा एक्जाम बट यही एनलाइसिस है जैसे ही गाइस पेपर अपनी आंसर के आएगी आइधिंग कल नहीं तो परसो 13 या 14 15 तक इसकी आंसर के जरूर आपको देखने को मिल सकती है ठीक है अपना-पना पेपर ज के सेक्शन को डिसकेशन करेंगे आज जैसे साइंस कर ली फिर कंप्यूटर करेंगे इसी तरह से हम चीजों को डिसकेशन करेंगे तो खुब सो गाइस रखूंगा मैं इस वीडियो को फिर यहीं तक फिर मिलूंगा आपसे कल नेक्स वीडियो में एनलाइसिस वीडियो के सा so okay guys bye bye take care good night to all of you